गर्मियों की शुरुआत हो चुकी है तो इसलिए आज हम बनाएँगे सूरत का फेमस cold coco. घर पे ही बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से। तो उसके लिए हम एक कढ़ाई में सबसे पहले थोड़ा सा पानी ले लेते हैं, क्योंकि जब भी हम इस तरह से दूध को उबालें तब हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं तो हमारी कढ़ाई में हमारा दूध चिपकता नहीं है। तो मैंने यहाँ पे 500 सौ जितना दूध ले लिया है। हमारा दूध जब तक उबलता है तब तक हम यहाँ पे एक मेहंदी का मिक्सचर तैयार कर लेते हैं। तो मैंने दो चम्मच यहाँ पे मैदा ले लिया है और उसमें हम दूध डाल देंगे। तो हम दूध इसमें ठंडा ही डालेंगे। तो दूध डाल के हम इसका एक मिश्रण तैयार कर लेंगे। पहले हमें दूध को एकदम हाई फ्लेम पे उबाल लेना है। एक उबाला ये तब तक हम इसे हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। हमारा जो ये मेहंदी का मिश्रण है वो तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं और पहले दूध को उबाल लेते हैं। दूध को जब भी उबाले तब इस तरह से इसे हिलाते रहेंगे ताकि साइड में जो भी मलाई चिपक जाती है उसे हम दूध में ही ऐड करते जाएँगे। हमारा दूध उससे गाढ़ा भी हो जाएगा और अच्छा भी बनेगा। अब हमारे दूध में उबाल आने लगा है तो एक उबाल आ जाए उसके बाद हमें इसमें चीनी ऐड करनी है। तो हम इसमें करीबन दो चम्मच जितनी ही चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि हम कोको पाउडर ऐड करने वाले हैं तो कोको पाउडर भी चीनी वाला होगा, तो इसीलिए दो ही टेबल स्पून हम चीनी ऐड करेंगे और वापस से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी चीनी है गर्म दूध में जल्दी से ही पिघल जाएगी। अब हमने जो मैदे का मिश्रण तैयार किया है उसे दूध में डालना है, लेकिन जब भी हम मैदे का मिश्रण दूध में डालें तो एक हाथ से डालेंगे और दूसरे हाथ से इस तरह हिलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो करीबन एक से डेढ़ मिनट बाद हमारा जो दूध है वो गाढ़ा होने लगेगा, क्योंकि हमने इसमें मैदे का मिश्रण डाला है। अब हम इसे करीबन एक से दो मिनट पकाएँगे ताकि जो मैदे का कच्चापन है वो निकल जाए। बहुत जल्दी से बन जाता है और बाज़ार में जैसा मिलता है बिल्कुल वैसा ही कोको बनेगा। तो हमारा दूध अब गाढ़ा हो चुका है। तो लास्ट में हम इसमें कोको पाउडर ऐड कर देंगे। तो कोको पाउडर भी जब ऐड करें तब भी उसमें हम थोड़ा सा ठंडा दूध ही ऐड करेंगे और उसी के बाद हम इसे ऐड करेंगे ताकि लम्स बिल्कुल ना रहे। कोको पाउडर का भी अच्छा सा एक मिक्सचर तैयार हो चुका है तो उसे भी सेम तरीके से ही हम ऐड करेंगे, डालते जाएँगे और एक हाथ से मिक्स करते जाएँगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम दो से तीन ड्रॉप्स वैनिला एसेंस का भी ऐड करेंगे। अगर आपके पास वैनिला एसेंस नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, वैनिला एसेंस डालना बिल्कुल ऑप्शनल है।
अब करीबन आधा मिनट इसे कुक करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। हमारा जो कोको है वो एकदम तैयार हो चुका है। इसे हमें बहुत गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तो वो थोड़ा सा गाढ़ा हो ही जाएगा। तो गैस की फ्लेम को बंद करके एक बर्तन में इसे ले लेते हैं। तो जब भी हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र करें तो इस तरह एक छन्नी की मदद से इसे छान लेंगे ताकि जो भी लम्स होंगे वो निकल जाएँगे और एकदम स्मूथ सा कोको हमारा तैयार होके आएगा। अब हम इसे करीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अगर आप इसे हॉट कोको पीना चाहते हैं तो वो भी पी सकते हैं, लेकिन गर्मियों के मौसम है तो ठंडा कोको पीने में बहुत मज़ा आता है। तो करीबन एक से दो घंटे बाद हमारा कोको एकदम ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे एक ग्लास में ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक ग्लास में चॉकलेट लगा लिया है और उसमें हम कोको डाल देंगे। अब ऐसे ही कोको पी सकते हैं और ऊपर से थोड़ा सा आइसक्रीम डाल के भी कोको विद आइसक्रीम भी पी सकते हैं। तो तैयार है हमारा कोको। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।